Hello everyone, this is Alix Smith, welcome to Knowledge the Ambition. स्वागत है आपका नॉलेज द ambition के सेशन में। तो यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं अपने कंप्यूटर अवेयरनेस के कुछ एक मॉक टेस्ट्स जो कि आपके आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपके आने वाले एग्ज़ाम्स है जैसे कि junior office assistant, clerical exam और अदर जितने भी एग्ज़ाम है जिसमें कि कंप्यूटर अवेयरनेस से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उस उन सभी को हम यहाँ पर कवर करके चल रहे हैं। ये हमारा पार्ट ट्वेल्व है आज का। इससे पहले की वीडियोस अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन ज़रूर विजिट कीजिएगा, वहाँ पर आपको सभी वीडियोस जो हैं वो एक साथ मिल जाएंगी। और ये क्वेश्चंस जो हैं प्रत्येक वीडियो में ट्वेंटी क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं और सभी क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सभी क्वेश्चंस जो है प्रीवियस एग्जाम्स का पार्ट रह चुके हैं। एज it is जैसे भी पिछले एग्जाम्स में पूछे गए हैं वैसे यहाँ पर रखे गए हैं, तो आप इन्हें ध्यान से पढ़िएगा। एट द एंड आपको वीडियो के एंड में बताना भी कि आपको इसमें से कितने क्वेश्चंस आते थे, और यदि आपको नहीं आते हैं तो आप इन्हें ध्यान से पढ़िएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, पूछा गया है dash is when the more power hungry components such as monitor and hard drive are put in idle. तो वो कौन सी सिचुएशन है यहाँ पर आपको बताना है। स्टेटमेंट आपको यहाँ पर कंप्लीट करना है। स्टेट जो आपकी सिचुएशन दी गई है, hibernation, power down, stand by mode, the shut down procedure और नन ऑफ these. तो आपको ये स्टेटमेंट कंप्लीट करना है। इसका राइट आंसर जो बनेगा वो बनेगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, यानी stand by mode. Stand by mode is when the power sorry the more power hungry components such as the monitor and hard drive are put in idle. तो वो आपका होता है स्टैंड बाय मोड। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, तो आपको सभी ध्यान में ध्यान से पढ़ने और आप वीडियो के चलते इसका आंसर कमेंट बॉक्स में भी दे सकते हो साथ साथ में वीडियो के, ताकि आपकी यहाँ पर एज अ प्रैक्टिस भी आप इसे ले कर चल सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, hard disk drive are considered storage, sorry hard disk drive are considered dash storage. यहाँ पर आपका डैश होगा, तो आपके ऑप्शन है यहाँ पर flash, non volatile, temporary, non permanent या फिर नन ऑफ these. इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू, यानी non volatile. Hard disk drives are considered as non volatile storage, non volatile storage. तो ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर थ्री पूछा गया है, the key and the the dash and the dash key can be. आपके क्वेश्चंस में यहाँ पर मिसप्रिंट है आज के, तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा। मैं आपको बताता हूँ, the dash key and the dash key, आपको यहाँ पर डबल डैश दिए गए हैं। आपको बताना the dash and the dash key can be used in the combination with other keys to perform shortcuts and special task. तो आपको यहाँ पर दो कीज़ बताने हैं, that can be used in the combination with other keys to perform shortcuts and special task. आपके ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं control plus alt, function plus toggle, delete plus insert, caps lock और नेम लॉक, न्यूमरिक लॉक या फिर नन ऑफ these. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन, यानी control and alt. The control key and the alt key can be used in the combination with other keys to perform shortcuts and special task. ये आपकी कंप्लीट स्टेटमेंट बनेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the most common input devices are dash and the dash. आपको यहाँ पर मोस्ट कॉमन इनपुट डिवाइसेस बताने हैं, आर डैश एंड डैश। तो इन दो आपको यहाँ पर दो इनपुट डिवाइसेस बताने की जो कि मोस्ट कॉमन है, माइक्रोफोन और printer, scanner, monitor, digital camera, speaker, keyboard, mouse या फिर नन ऑफ these. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, यानी keyboard and mouse. Keyboard and mouse are the most common input devices in computer system. तो ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा गया है to save an exiting file with a new name और to a new location you should use the command dash. Save, save and replace, save as, new file and none of these. इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, यानी सेव एज। ये आपकी कमांड होगी to save an exiting file with a name, with a new name और अ और टू अ न्यू लोकेशन। तो यदि आप वर्ड्स में सॉरी जब भी आप पेंट यूज़ करते हो, आप मोस्ट कॉमन आपको एग्जांपल यहाँ पर दे रहा हूँ, जब भी पेंट यूज़ करते हो, कोई भी यदि आप फोटो एडिट कर रहे हो कंप्यूटर सिस्टम में, तो आप उसे यदि सेव करोगे, जो आपकी पुरानी पिक है, जो आपका पुराना प्रोजेक्ट है, उसमें कुछ एक एडिट्स करके उसे नए नए फाइल की तरह नया नाम देकर नई लोकेशन में सेव करना चाहोगे, तो आप हमेशा वहाँ पर सेव एज़ पे क्लिक करोगे। अगर आपको एक्सटेंशन या फिर आपका फॉर्मेट चेंज करना है, फाइल का नेम चेंज करना है, तो आप सेव एज़ पे हमेशा क्लिक करोगे, सेव एज़ कमांड दोगे। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका question number six, which type of software manages the computer process functioning as an interface connecting the user and, and the application software and the hardware? System software, utility program, translator program, operating system या none of these. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, यानी operating system. Operating system is a type of software that manages the computer processes functioning as an interface connecting the user and the application software and the hardware. तो ये आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ये मैनेज करता है कंप्यूटर प्रोसेस को, फंक्शनिंग को, यूज़र को कनेक्ट भी करता है, application software as a software and the hardware ये आपका एप्लीकेबल भी होता है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट है आपका question number seven, the portion of CPU that coordinates the activities of all the other computer component is the dash. Motherboard, coordination board, control unit, arithmetic logic unit या फिर नन ऑफ these. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री यानी control unit. The portion of CPU, ये सीपीयू का वो पोर्शन है that coordinates the activities of all other computer component. Next है आपका question number eight, something which has easily and understood instruction is said to be dash. User friendly, information, word processing, icon या फिर नन ऑफ these. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर यानी user friendly. Something which has easily understood instructions is said to be user friendly. Next है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन, पूछा गया है in a database field stores numbers used to perform calculation. In a database dash field store numbers used to perform calculations. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर यानी numeric. In a database numeric field store numbers use to perform calculations. तो यहाँ पर आपका डैश होगा in a, in a database dash fields. तो कौन सी फील्ड्स हैं? ये जो आपकी न्यूमरिक फील्ड्स हैं, stores numbers and that is use to perform calculations. Next है आपका question number ten, a dash is a combination of hardware and software that facilitate the sharing of information between computing devices. आपके ऑप्शन हैं यहाँ पर network, peripheral, expansion board, digital device या फिर नन ऑफ this. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन यानी network. Network is a combination of hardware and software that facilitate the sharing of information between computing devices. Next है question number eleven, which of the following statement is true concerning. तो स्टेटमेंट आप यहाँ पर पढ़ लीजिएगा, इसका आंसर मैं आपको डायरेक्ट बताता हूँ। Which of the following statements is true concerning, तो इसका राइट आंसर आपका option number one, virtual memory is the space on the hard drive where the operating system begins to store data when it becomes memory bound. तो ये आपका जो ट्रू कंसर्निंग स्टेटमेंट है इसमें इन सभी ऑप्शंस में से, तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है question number twelve, the term bit is short for.
जो आपकी टर्म बिट है is short for megabyte, binary language, binary digit, binary number या फिर नन ऑफ these. इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री यानी binary digit. The term bit is short for binary digit. और बाइनरी डिजिट जो आपकी कौन से होते हैं, ज़ीरो एंड वन, जो कि आपका कंप्यूटर लैंग्वेज समझता है। तो ज़ीरो एंड वन की ये बाइनरी डिजिट्स यानी जो लैंग्वेज बाइनरी डिजिट्स को समझता है कंप्यूटर, तो ये आपको ध्यान में रखना है। Term bit short for binary digit. Next question number thirteen, all of the following terms are as associated with spreadsheet software software except, तो किसको छोड़कर है पूछा गया है। All of the following terms are considered as associated with spreadsheets software except dash, worksheet, cell, formula, virus detection या फिर नन ऑफ these. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर यानी वायरस डिटेक्शन को छोड़कर जो है ये सभी टर्म्स है, वर्कशीट, सेल, फॉर्मूला, ये सभी these are associated with spreadsheet software. तो आपका वायरस डिटेक्शन जो है ये स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर से एसोसिएटेड नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, पूछा गया है dash are devices use to transmit data over telecommunication line, telecommunication lines, drives, drives bys, modems, platforms या फिर नन ऑफ these. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका option number three, modems are devices used to transmit data over telecommunication lines. Option number three इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है question number fifteen, a dash is approximately one billion byte. A dash is approximately one billion bytes, kilobytes, bit, gigabyte, megabyte या फिर नन ऑफ these. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री यानी one gigabyte is approximately one billion bytes. Next है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पूछा गया है a repair for a non software bug usually available at no charge on the internet is called a dash, version, patch, tutorial, FAQ या फिर नन ऑफ these. इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन नंबर टू यानी patch. A repair for non software bug, bug क्या होता है, एक एरर, एरर होता है। ये bug usually available at no charge on internet is called a patch. Next question number seventeen, computers gather data which means that they allow user to dash data. आपका जो यहाँ पर ब्लैंक आएगा वो यहाँ पर आएगा कंप्यूटर गैदर data which means they that they allow user to dash data, present, input, output, store या फिर नन ऑफ दिस. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू यानी input data. When computer gather data that actually means they allow, यानी computer allow user to input data, यानी जब कंप्यूटर अलाउ करेगा इन डाटा को इनपुट करने के लिए तभी यूज़र इनपुट कर सकता है डाटा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू होगा। नेक्स्ट है question number eighteen, which of the following term is just a connection of networks that can be joined together? Virtual private network, internet, intranet या फिर एक्स्ट्रानेट या फिर नन ऑफ दिस. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू यानी internet. Internet terms, which of the following terms is just the connection of networks? So internet is the just the connection of networks that can be joined together. Next है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, पूछा गया dash is a form of permanent memory that holds all the instructions of computer needs to start up does not get erased when the power is turned off. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर यानी ROM. Read only memory is a form of permanent memory that holds all the instructions of the computer needs to start up does not get erased when the power is turned off. तो रोम इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। Server are computers that provide resources to the other computer connected to a dash. Network, mainframe, super computer, client और नन ऑफ दिस. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन यानी नेटवर्क, यानी servers are computers that provide resources to the other computers connected to a network. तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थे हमारे आज के कुछ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि प्रीवियस काफ़ी सारे एग्जाम्स का ही पार्ट रहे हैं जितने भी क्वेश्चन मैं यहाँ पर इंक्लूड कर रहा हूँ, तो आई होप आपके लिए बेनिफिशियल होंगे। तो इससे पहले की वीडियोस अगर आपने ये पार्ट ट्वेल्व था, पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन ज़रूर विजिट कीजिएगा। तो मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.